हेलो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं Financial Accounting और semester की। देखो, ये टर्म जो आपको लिख रही है ना, Financial Accounting सेकंड semester, इसको बच्चे बहुत सर्च कर रहे हैं यूट्यूब पे, ये मैंने देखा। ओके, तो आज हम समझते हैं Financial Accounting सेकंड semester में क्या आपका सिलेबस हो सकता है और इसका क्या-क्या मीन निकल सकता है। देखो, यहाँ पर एक तो है ये Financial Accounting. अब ये जो है Financial Accounting, ये तो एक सब्जेक्ट है, ठीक है, जो BCom 1st year के अंदर होता है। अब BCom 1st year में दो semester होते हैं, ठीक है, semester फर्स्ट और semester सेकंड, क्योंकि अभी लगभग सारी यूनिवर्सिटी में semester सिस्टम अप्लाई हो गया है, ठीक है। तो एक तो है Financial Accounting फर्स्ट semester के अंदर होती है और एक काफ़ी सारी यूनिवर्सिटी के अंदर Financial Accounting को सेकंड semester में भी दे देते हैं। तो अब देखिए, फर्स्ट semester में जो Financial Accounting होती है सेम फर्स्ट के अंदर, अगर आपके Financial Accounting है, एफ ए लिख देता हूं मैं Financial Accounting को, तो इसके अंदर आपके फिर नॉर्मल सब्जेक्ट्स होते हैं, नॉर्मल मतलब टॉपिक्स होते हैं जिसमें आपका जो है कॉन्सेप्ट आता है Financial Accounting का, इसके प्रिंसिपल्स आ जाते हैं, ठीक है, और फिर आपके इसके अंदर आ जाता है जनरल, फिर आ जाता है इसके अंदर आपका लेजर, ठीक है, फिर आ जाते हैं आपका इसके अंदर ट्रायल बैलेंस, ठीक है, और फिर आ जाता है आपका फाइनल अकाउंट्स, जिसमें ट्रेडिंग, पीएनएल और बैलेंस शीट आता है, फाइनल अकाउंट्स, ठीक है। तो ये Financial Accounting फर्स्ट में दे रखे होते हैं। इसके अलावा कुछ चैप्टर्स और भी हो सकते हैं छोटे मोटे, वो बिल्कुल ईजी होते हैं। ये जो क्लास इलेवन ट्वेल्थ में जो बच्चा पढ़ रखा है वही होता है, वापस रिपीट होता है। काफ़ी सारी यूनिवर्सिटी के अंदर क्या करते हैं ये लोग, हर में ज़रूरी नहीं, प्रत्येक में नहीं, लेकिन काफ़ी सारी यूनिवर्सिटी में सेम सेकेंड में भी Financial Accounting देख ले, दे देते हैं, जिसको वो Financial Accounting सेकंड बोल देते हैं, ठीक है, Financial Accounting फर्स्ट और Financial Accounting सेकंड। तो सेकंड सेम में जो Financial Accounting होती है उसके अंदर आपका आ जाता है थोड़े और अच्छे लेवल के चैप्टर्स आ जाते हैं, जिसमें आपका जैसे फॉर एग्जांपल के लिए पार्टनरशिप दे देते हैं, ठीक है, पार्टनरशिप अकाउंट हो गया, आ, इसके अंदर जो है आपके ब्रांच accounting दे देते हैं आपको, ब्रांच accounting, ठीक है, ये चैप्टर्स के नेम है। और इसके अलावा इंश्योरेंस नाम का एक चैप्टर होता है, वो दे सकते हैं आपको। इनमें से ही होते हैं, इससे बाहर कुछ नहीं होते। लास्ट में मैं आपको एक बहुत अच्छी एडवाइस दूंगा, तो आप मेरी पूरा ये लेक्चर, ये वीडियो पूरा देखना। तो इंश्योरेंस हो गया, और इसके अलावा फिर डिपार्टमेंटल अकाउंट दे सकते हैं आपको, रॉयल्टी अकाउंट दे सकते हैं, ठीक है, रॉयल्टी अकाउंट दे सकते हैं, रॉयल्टी अकाउंट, ओके। और फिर और फर्दर बात करें तो जॉइंट वेंचर हो सकता है, ठीक है, कंसाइनमेंट हो सकता है, कंसाइनमेंट, और accounting ऑफ एनपीओ हो सकती है, एनपीओ है ना, accounting for non profit organisation है ना, accounting ऑफ एनपीओ, ठीक है। इसके अलावा भी कुछ चैप्टर्स और Financial accounting में छोटे मोटे होते हैं जो हो सकते हैं। कुछ कुछ यूनिवर्सिटी क्या कर देती है, accounting स्टैंडर्ड यहाँ दे देती है वो accounting स्टैंडर्ड, जिसको हम इंड एएस बोलते हैं, इंड एएस एंड आईएफआरएस है ना, वो भी होते हैं। और कुछ ऐसे छोटे मोटे चैप्टर मिला के आपका Financial accounting बनता है, ठीक है। तो चाहे सेकंड semester में हो चाहे फर्स्ट semester में हो, सब्जेक्ट है ना अगर आपके Financial accounting, चाहे उसका नाम आपकी यूनिवर्सिटी ने Financial accounting फर्स्ट दे रखा हो या फिर Financial accounting सेकंड दे रखा हो, चाहे वो सेम फर्स्ट में हो चाहे वो सेम सेकंड में हो, सब्जेक्ट देखो, सब्जेक्ट ये है क्या, Financial accounting है आपके, हाँ है ना, बस आप हमारे चैनल पे आ जाइए, मोस्ट वेलकम। आपको यहाँ पर फ्री में बहुत सारे लेक्चर मिल जाएंगे। फ्री में लेक्चर कहाँ मिलेंगे मैं बता देता हूँ आपको। Financial accounting के हमने क्या एक प्लेलिस्ट बना रखी है इसी चैनल पे, जी हाँ बिल्कुल, प्लेलिस्ट के ऑप्शन पे जाइए आप, वहां पर Financial accounting नाम से आपको एक प्लेलिस्ट मिलेगी, वहां पर बहुत सारे लेक्चर मैंने फ्री में डाल रखे हैं। बट मेरे काफ़ी सारे प्यारे बच्चे ऐसे होते हैं जिनको लाइव पढ़ना होता है कि सर हमें तो भैया ऐसे नहीं चाहिए दो लेक्चर उस चैप्टर के, चार लेक्चर उस चैप्टर के, ऐसे नहीं, हमको सारा सिस्टमेटिक चाहिए। तो आप बच्चा हमारी ऐप डाउनलोड कर लो। ऐप का लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ऐप का नाम है Commerce Wale Guruji। इस चैनल का नाम है ना CWG for BCom, CWG की फुल फॉर्म है Commerce Wale Guruji। प्ले स्टोर में जाके सर्च कर रहे हो ऐप मिल जाएगी, या नीचे लिंक भी मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जाके ऐप को डाउनलोड करो, इंस्टॉल करो, फिर उसमें से अपना प्यारा सा नाम डाल दो, प्यारे से आपके मोबाइल नंबर डाल दो, अच्छी सी आपकी ईमेल आईडी जो बनी हुई है वो डाल दो, आप उसमें रजिस्टर्ड हो जाएंगे। उसके बाद में वहां पर एक सेक्शन है जिसका नाम है store, S T O R E, store. देखो बहुत सारे सेक्शंस मिलेंगे वहां पर आपको, बैच मिलेगा, नीचे की साइड में देखो बैच मिलेगा, ठीक है, होम मिलेगा, स्टोर मिलेगा, ठीक है। तो ऐसे स्टोर नाम का जो सेक्शन मिलेगा वहां जाके आप हमारे कोर्सेज चेक कर सकते हैं। आपको लाइव एंड रिकॉर्डेड दोनों कोर्सेज मिलते हैं। अगर आप कोर्स लेने से पहले मेरे से डिस्कस करना चाहते हो कि सर वहां पर तो Financial accounting का रिकॉर्डेड बैच भी है, live batch भी है, नॉन कॉमर्स वालों के लिए भी है, कॉमर्स वालों के लिए भी है, कंफ्यूज हो गए हम कि हमें कौन सा लेना चाहिए, तो बच्चा सिंपल सा फंडा है, कॉल कीजिए। हाँ जी, मुझे कॉल कीजिए इस नंबर पे nine four six one two three four eight nine eight, और कोशिश यही करूंगा कि आपका कॉल मैं ही अटेंड करूं। अगर आप कॉल करते हैं मुझे 10 बजे सुबह से दिन के 1 बजे तक, हाँ एक बजे तक, बारह सर चलो बारह, ट्वेल्व पी एम तक, ए एम तक दिन की, मतलब ये दो घंटे मॉर्निंग की। सुबह दस से बारह करते हो तो मैं आपका कॉल अटेंड करूंगा, या फिर आप करते हो मुझे कॉल शाम को तीन बजे से चार बजे के बीच में, तो हंड्रेड परसेंट आपका कॉल मैं अटेंड करूंगा। तो दो टाइम भी मैंने आपको बता दिए, ठीक है। तो आपके जो भी डाउट्स होंगे ना इन कोर्सेज से रिलेटेड, वो आपके मैं दूर कर दूंगा और आपको सजेस्ट कर दूंगा कि आपको कौन सा कोर्स लेना चाहिए या कौन सा बैच आपको बाय करना चाहिए। फी की बात करें, एकदम रीजनेबल फी है ना, बिल्कुल रीजनेबल फीस। ओके, सो हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए good bye and thank you. Channel को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, लाइक कर देना, शेयर कर देना। थैंक्स।